Well Bigg Boss के घर के अंदर Sumbul, शालीन, टीना, ये जो एक ट्रायंगल है इसके बारे में ढेर सारी बातें पिछले कुछ दिनों से हो रही है। स्पेशली कल के शुक्रवार के वार के दिन तो टीना और शालीन पर आ, कहीं ना कहीं ब्लेम डाला गया और Sumbul को भी अपनी गलती जो थी वो दिखाई गई। सलमान खान से ज़्यादा अगर किसी ने इस टॉपिक पे बात की वो थे Sumbul के पिता। अब ये काफ़ी इंटरेस्टिंग हो रहा है, दिन ब दिन थोड़ा और गेम इंटरेस्टिंग होता जा रहा है। Sumbul अब आ, क्या अपने आप को फाइनली टीना और शालीन से दूर करने में सफल होगी या फिर फिर वो उन दोनों के साथ ही खेलेगी, ये तो आने वाला वक्त बताएगा। लेकिन Fahmaan Khan जो है उनके इमली के को स्टार आखिर अपने बॉन्डिंग के बारे में, अपने रिश्ते के बारे में विद Sumbul क्या कह रहे हैं, गेम जो है फ़िलहाल Sumbul का जिस तरीके से चल रहा है उस पर क्या है उनका कहना, Sumbul कहाँ गलत जा रही है और उसने अपने आप को कैसे सही करना चाहिए, एक रीसेंट इंटरव्यू में फहमान ने अपनी चुप्पी तोड़ी है। तो चलिए आपको इसके बारे में बताते हैं। मैं वेदांगी कर्णिक स्वागत करती हूँ आपका हमारे चैनल Fifafooz पर। इमली की ये दोनों की जो जोड़ी है, Sumbul की, फहमान की, लोगों को काफ़ी ज़्यादा पसंद आ रही है। आपको बता दें कि लोगों को कहीं ना कहीं ऐसा भी लग रहा था क्योंकि आ, सेट से काफ़ी खबरें आती थी कि कहीं ये दोनों एक दूसरे को डेट तो नहीं कर रहे, इतनी क्लोजनेस है दोनों में, इतनी क्लोज बॉन्डिंग है, तो कई बार लोगों को लगा भी कि ये दोनों एक दूसरे को डेट कर रहे हैं। दोनों ने इस चीज़ को कभी भी एक्सेप्ट नहीं करा। अब इस सब में आपको बता देते हैं कि Sumbul और फहमान दोनों को ही अप्रोच किया गया था फॉर Bigg Boss, जहां पे Sumbul ने इस ऑफ़र को एक्सेप्ट किया तो फहमान ने इस ऑफ़र को रिजेक्ट किया। रिसेंटली वो दो हफ्ते का एक अच्छा सा चिल करके गोवा से अब लौटे हैं। After his show got over, अपने आप को एक थोड़ा सा यू नो रिलैक्सिंग टाइम देने के लिए वो गोवा की ओर चले गए थे। गोवा से लौट कर आए हैं और अब Sumbul के बारे में और अपने रिश्ते के बारे में रीसेंट इंटरव्यू में उन्होंने बात की है और उन्होंने कहा कि फहमान ने लिटरली उनके ये शब्द है कि Sumbul और मेरे में काफ़ी अच्छी बॉन्डिंग है, हम दोनों की बहुत ही बढ़िया वाली केमिस्ट्री है, हमारा कनेक्शन इतना ज़्यादा बेहतर है, इतना ज़्यादा बढ़िया है कि हम आने वाले वक्त में एटलीस्ट एक और शो तो एक साथ करेंगे ही करेंगे। हम दोनों के बीच की दोस्ती काफ़ी खास है एंड जब ऐसा एक कनेक्शन होता है दो लोगों के बीच तो लोग एक दूसरे को डेट करना शुरू कर देते हैं, लेकिन हम बिल्कुल भी रिलेशनशिप में नहीं हैं। हमारा एक बहुत ही खूबसूरत दोस्ती का रिश्ता है, हम दोनों एक दूसरे की काफ़ी रिस्पेक्ट करते हैं, एक दूसरे को काफ़ी करीब से जानते हैं और समझते हैं। उन्होंने ये तक कहा कि इमली के शूट के दौरान जो हमारे बारे में ऐसी खबरें फैल रही थी, ऐसा कुछ नहीं है and we are just friends and काफ़ी अच्छे दोस्त हैं। बाकी लोग ऐसे सिचुएशन में शायद एक दूसरे, एक दूसरे को डेट करें, लेकिन हमने ऐसा कुछ भी नहीं किया।
शालीन के साथ बढ़ती हुई जो नज़दीकियाँ है, बीच में जब हो रहा था नज़दीकियाँ बढ़ रही थी, उसके ऊपर भी चुप्पी तोड़ी है फहमान ने। इतना ही नहीं, अब फाइनली Sumbul ने ट्रैक पे आने के लिए क्या करना चाहिए, तो उनका कहना है कि Sumbul काफ़ी स्ट्रॉन्ग लड़की है but at the same time बहुत ही ज़्यादा इमोशनल है एंड वो अपना गेम बिल्कुल उसी तरीके से खेल रही है जिस तरफ से वो है and she is playing the same game जिस वे में वो एज अ पर्सन है। बस उसने अपने इमोशंस को कम करना चाहिए ताकि वो गेम में आगे बढ़ सके। ओवर द टॉप इमोशनल है तो इमोशंस को कंट्रोल में लाएगी तो आगे बढ़ पाएगी। फहमान ने अपनी चुप्पी तोड़ी है और आ, हमारी जो फेवरेट कैरेक्टर, बहुत लोगों की जो फेवरेट कैरेक्टर इमली का आ, रहा है, उनकी जो एक्ट्रेस है जो काफ़ी कमाल कर रही है Bigg Boss के घर में, थोड़ी बहुत भटकी हुई है लेकिन फिर भी उनकी फैंस, उनकी ऑडियंसेस उनके साथ खड़ी है। So yes, they are expecting a lot from Sumbul. So Sumbul की तारीफ़ में ये सारी चीज़ें कही है फहमान ने। आपका इस पर राय क्या है, आपकी टिप्पणी क्या है, कमेंट्स में बताना ज़रूर।